हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे, मेहनत कर रहे होंगे और बहुत अच्छे नंबर आप अपने एग्ज़ाम्स में लेकर के आएंगे। तो आपके बोर्ड एग्ज़ाम से पहले एक लास्ट वीडियो जो मैं आपके पेंटिंग सब्जेक्ट के लिए लेकर के आई हूँ वो है आपके पूरे सिलेबस, सेकेंड टर्म के पूरे सिलेबस पर बेस्ड सभी महत्वपूर्ण प्रश्न और उनके आंसर्स को। तो बेटा इस वीडियो में आप लोग अपने सिलेबस के सभी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को इसी वीडियो में देख लेंगे और साथ ही साथ उनके उत्तर भी आप इस वीडियो में देखेंगे और किस पैटर्न से हमें आंसर्स लिखने हैं, मतलब आंसर्स लिखने का तरीका भी आप इस वीडियो में देखेंगे। तो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है बेटा ये वीडियो। एग्ज़ाम से पहले सभी इस वीडियो को ज़रूर देख लें जिससे कि आप अपने अच्छे नंबर लेकर के आ सकें। इसी के साथ बेटा अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना। चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। शुरू करते हैं बेटा हमारी वीडियो।
क्वेश्चन नंबर एक से, बंगाल चित्रशैली का उदय कब और कैसे हुआ? बंगाल चित्रशैली का उदय 20वीं शताब्दी में आरंभ हुआ। इस समय राष्ट्रवादी आंदोलनों के चलते भारतीय चित्रकारों व विद्यार्थियों ने ब्रिटिश कला अकादमी के क्रियाकलापों के विरुद्ध न केवल आवाज बुलंद की बल्कि पश्चिमी यथार्थवाद की प्राणहीन कला शैली का अंधानुकरण करने से भी अपने आप को अलग करने लगे। अब उसके स्थान पर भारतीय कला की समृद्ध परंपरा एवं मूल्यों को फिर से सम्मान की दृष्टि से देखा जाने लगा। और दोस्तों ये किस कारण हुआ? बंगाल चित्रशैली के उदय होने के कारण। संकट की इस घड़ी में कुछ ख्याति कलाकार सामने आए, जिसमें इस परंपरा के अग्रणी कलाकार रहे अवनींद्रनाथ टैगोर। उनके इस प्रयास में कलकत्ता के सरकारी कला विद्यालय के प्राचार्य प्रोफेसर ई वी हवेल ने उनका सहयोग किया। दोस्तों याद रहे, अवनींद्रनाथ टैगोर को बंगाल चित्रशैली का प्रणेता कलाकार भी कहा जाता है और ई वी हवेल ने बंगाल चित्रशैली का उदय होने में प्रेरणा प्रदान की थी अवनींद्रनाथ टैगोर को। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे, बंगाल चित्रशैली की मुख्य विशेषताओं का वर्णन कीजिए। तो बंगाल चित्रशैली की मुख्य विशेषताएं निम्नलिखित हैं, जिसमें से फर्स्ट नंबर पर आ जाती है वॉश पद्धति का प्रयोग। मार्क कर लेते हैं दोस्तों। तो वॉश पद्धति क्या होती है मैंने पहले भी बताया है। तो ये जापानी कला है मुख्यतः, जो कि जितनी बार हम शीट पर कलर लेते हैं नया, उतनी बार उस शीट को हमें वॉश करना पड़ता है पानी से, और फिर जब वो सूख जाती है फिर दूसरा कलर उठाते हैं। तो यह बंगाल चित्रशैली की प्रमुख विशेषता है और ये मूलतः जापान की कला है। बंगाल चित्रशैली में सबसे पहले वॉश चित्रण पद्धति का प्रयोग किया गया था।
सेकंड जो हमारी विशेषता होगी बंगाल चित्र शैली की वो है रेखांकन। बंगाल शैली का रेखांकन भारतीय कला पर आधारित है, जैसा कि अजंता, एलोरा, राजस्थानी एवं मुगल कला में देखने को मिलता है। यानी कि यहाँ की जो रेखाएं हैं वो हमारी पारंपरिक कलाओं से प्रभावित है। थर्ड पॉइंट है हमारा विषय। कौन से विषयों पर बंगाल चित्रशैली में चित्रांकन हुआ? तो आ, कलाकार ने अपने पसंद के विषयों पर चित्रांकन किया, परंतु उनकी जो शैली थी वो भारतीय रही। फोर्थ पर आ जाएगा अपना बंगाल चित्र शैली पर प्रभाव कौन सी कला का रहा? तो अजंता, राजस्थानी एवं मुगल कला का प्रभाव हमें बंगाल चित्र शैली पे देखने मिलता है। फिफ्थ है हमारा रंग। बंगाल चित्रशैली में जल रंगों का प्रयोग किया गया है। यहाँ तक कि जो वॉश चित्रण पद्धति है उसमें भी रंगांकन के लिए जल रंग ही प्रयोग में लाए गए हैं। तो यहाँ पर बंगाल चित्रशैली की पांच विशेषताओं के बारे में हमने बात की है। क्वेश्चन नंबर तीन पर आ जाते हैं, बंगाल चित्रशैली के अग्रणी चित्रकार कौन से थे? तो बंगाल चित्रशैली के प्रमुख अग्रणी कलाकार रहे हैं तो प्रणेता ही रहे हैं सबसे पहले तो अवनींद्रनाथ टैगोर और फिर नंदलाल बोस, असित कुमार हालदार, क्षितीन्द्रनाथ मजूमदार, देवी प्रसाद राय चौधरी। दोस्तों देवी प्रसाद राय चौधरी मूर्तिकार हैं। ए आर चुगताई जिनका पूरा नाम है अब्दुल रहमान चुगताई और के वेंकटप्पा, ये बंगाल शैली के प्रमुख अग्रणी कलाकार रहे हैं। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे, बंगाल कला शैली के विकास में अवनींद्रनाथ टैगोर की भूमिका पर प्रकाश डालिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये। अवनींद्रनाथ टैगोर को बंगाल चित्रशैली का प्रणेता कहा जाता है अथवा पिता भी कहा जाता है। प्रणेता पिता एक ही बात होती है दोस्तों। तो बंगाल चित्रशैली का आरंभ इन्होंने किया था बीसवीं शताब्दी में और डॉक्टर ई वी हवेल की प्रेरणा से किया था। और उस दौरान भारत में राष्ट्रवादी कला आंदोलनों के चलते भारतीय चित्रकारों, भारतीय कला को हीन दृष्टि से देखा जा रहा था। इसका प्रमुख कारण भारत पर ब्रिटिश कंपनी का प्रभुत्व था। ऐसे में अवनींद्रनाथ टैगोर एवं उनके साथी कलाकार वही सब जो हमने अभी ऊपर पढ़े हैं। कलाकारों ने न केवल ब्रिटिश कला अकादमी के क्रियाकलापों के विरुद्ध आवाज को बुलंद किया, बल्कि पश्चिमी यथार्थवाद की प्राणहीन कला शैली का अंधानुकरण करने से भी अपने आप को रोकने लगे। इस समय doctor E V Havell Calcutta, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये वन वर्डेड क्वेश्चन में आ सकता है। तो doctor E V Havell Calcutta कला विद्यालय के प्राचार्य प्रोफेसर थे। उन्होंने इस सब में अवनींद्रनाथ टैगोर व साथी कलाकारों को संपूर्ण सहयोग प्रदान किया था। बंगाल शैली की सर्वप्रमुख विशेषता वॉश चित्रण पद्धति से भी भारतीय कलाकारों का परिचय अवनींद्रनाथ टैगोर ने ही कराया था। बंगाल चित्रशैली की कला परंपरा को आगे बढ़ाने के लिए अवनी, ये एक क्वेश्चन भी वन वर्डेड आ सकता है या ऑब्जेक्टिव टाइप आ सकता है, तो याद कर लें आप इसे।
कि बंगाल चित्रशैली की कला परंपरा को आगे बढ़ाने के लिए अवनींद्रनाथ टैगोर ने 1919 ईस्वी में शांति निकेतन में, शांति निकेतन एक विद्यालय था जिसके अंदर कला भवन की स्थापना की थी और विद्यार्थियों को भारतीय कला की शिक्षा देने एवं प्रचार प्रसार करने का कार्य आरंभ किया था। दोस्तों, इसी के साथ आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच पे। प्रोफेसर ई वी हवेल का भारतीय आधुनिक कला के विकास में क्या योगदान रहा? तो भारतीय आधुनिक कला के विकास में प्रोफेसर ई वी हवेल का प्रमुख स्थान है। इन्होंने ही अवनींद्रनाथ टैगोर को भारतीय कला को प्रोत्साहन देने एवं कला को आगे बढ़ाने की प्रेरणा दी थी। इन्होंने ब्रिटिश कला अकादमी एवं कंपनी शैली के बहिष्कार के लिए अवनींद्रनाथ टैगोर को प्रेरित किया था एवं भारतीय कला की मौलिकताओं पर आधारित कला का निर्माण करने की प्रेरणा भी ई वी हवेल ने ही दी थी, जिसके परिणाम स्वरूप बीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में बंगाल चित्र शैली का जन्म हुआ, जो कि भारतीय कला एवं विषयों की मौलिकताओं से परिपूर्ण है। दोस्तों,
यात्रा का अंत नामक कृति में चित्रकार ने किन वेदनाओं को प्रकट किया? तो यात्रा का अंत नामक कृति में चित्रकार ने एक थके हारे व भूखे प्यासे ऊंट की मनोदशा व कष्टों को उसकी आधी खुली आंखों से तथा निढाल पड़े हुए शरीर से दिखाया है। किसमें? यात्रा के अंत चित्र में। ऊंट की पीठ पर लदा हुआ भारी बोझ मालिक द्वारा किए जा रहे चरम शोषण व जुल्मों का प्रतीक दिखाया है गया है, मतलब चित्रकार ने दिखाया है। क्वेश्चन नंबर दो है, शिव और सती नामक चित्र के कलाकार कौन है? तो ये तो बहुत छोटा सा प्रश्न का आंसर है, नंदलाल बोस। क्वेश्चन नंबर तीन, बंगाल शैली के चित्र शिव और सती के बारे में विवरण दीजिए। तो चित्र का नाम है शिव और सती, चित्रकार नंदलाल बोस। आधुनिक काल का ये चित्र माना जाएगा। इसकी शैली है बंगाल शैली। उन्नीस सौ सैंतालीस में ये चित्र बना है और आज की डेट में राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में रखा गया है। इस चित्र में कलाकार ने भगवान शिव और माता सती से संबंधित एक पौराणिक घटना को दिखाया है। पौराणिक घटना मतलब जो हमारे ग्रंथों में लिखी गई होती है उसको हम पौराणिक बोलते हैं। शिव को बैठी हुई मुद्रा में उन्होंने दिखाया है और सती का मुरझाए हुआ चेहरा असहाय भाव से निहारते हुए यहाँ पर शिव को चित्रित किया है चित्रकार ने। अपने बाएं हाथ से भगवान शिव ने सती के शरीर को सहारा दिया हुआ है और सती उनके बाएं घुटने पर मूर्छित अवस्था में लेटी हुई हैं। उन्होंने गले, कान, बाजू व कलाई पर आभूषण पहने हुए हैं। हल्के लाल रंग की साड़ी है माता सती की। शिवजी ने सिर के पीछे एक हल्के पीले रंग का आभा मंडल दिखाया गया है। उनका जो मस्तक है वो सफ़ेद रंग से उजला दिखाया गया है। उनके जो बाल हैं कुछ जूड़े की तरह बंधे हुए हैं तथा कुछ उनके दोनों कंधों पर बिखरे हुए दिखाए गए हैं। शिव ने अपने गले में हार और सांप को धारण किया हुआ है। उनका धड़ थोड़ा सा भारीपन लिए हुए है। धड़ मतलब शरीर का ऊपरी हिस्सा। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। चित्र शिव व सती की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये। इस तरह से किसी भी चित्र की विशेषता आपसे पूछ सकते हैं तो आप उसके अंदर लगभग कुछ कुछ इन्हीं पॉइंट्स को डाल सकते हैं, चाहे चित्र आपका कोई भी हो। ऐसा नहीं है, अगर टेम्परा पद्धति में बना है तो आप टेम्परा पद्धति बोलोगे, लेकिन क्योंकि शिव और सती चित्र वॉश पद्धति में बना है तो हम इसकी विशेषता बताएंगे। सबसे पहली वॉश पद्धति। नंदलाल बोस ने चित्र शिव व सती को वॉश पद्धति में बनाया है और कुछ कुछ टेम्परा पद्धति का भी टच उन्होंने यहाँ पर दिया है और यही बंगाल शैली की सर्वप्रमुख विशेषता है। दूसरी विशेषता है रहस्यमयी वातावरण। तो कलाकार ने वॉश पद्धति के साथ साथ धूमिल रंग यानी कि पीला, भूरा और बैंगनी रंगों का प्रयोग करके चित्र को रहस्यमयी वातावरण प्रदान किया है, वेदनापूर्ण दिखाया है। तीसरा हो जाएगा आपका विषय। तो नंदलाल बोस ने ये चित्र पौराणिक विषय पर बनाया है, ये आपको आप ऊपर क्वेश्चन में पढ़ चुके हैं। चौथी विशेषता है लयात्मक रेखांकन। तो कलाकार ने अजंता व मुगल के समान यहाँ पर कोमल व लयात्मक रेखाओं का प्रयोग अपने इस चित्र में किया है। आ जाता है पांचवा पॉइंट, रंग। तो जल रंग का वॉश व टेम्परा पद्धति में कलाकार ने यहाँ पर प्रयोग किया है और अपने चित्र को विशिष्टता प्रदान की है। क्वेश्चन नंबर पाँच, शिव और सती नामक चित्र के रंग संयोजन का वर्णन कीजिए। तो रंग संयोजन हो जाता है कागज पर पीला, भूरा, बैंगनी तथा लाल रंगों की विभिन्न आभाओं के प्रयोग से निर्मित यह एक नाटकीय चित्र कलाकार ने प्रस्तुत किया है। चित्र के पृष्ठभाग में भूरे व पीले रंगों की विभिन्न हल्की व गहरी आभाओं का प्रयोग भी कलाकार ने किया है, जो कि बैंगनी, भूरे तथा सफेद रंग की आभाओं के साथ घुमावदार धरातल पर एकाकार होती दिखाई पड़ रही हैं। चित्र का जो अग्रभाग है यानी कि आगे वाला भाग है, पृष्ठ भाग मतलब पीछे वाला भाग, और जो आगे वाला भाग है उसमें उसने बैंगनी, भूरे व सफेद रंगों का मिश्रण से चित्र बनाया है और कहीं ना कहीं अस्पष्टता या धूमिलता चित्र में लेकर आए हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, शिव और सती नामक चित्रों के संयोजन व्यवस्था पर टिप्पणी करो या वर्णन करो। तो ये आ जाएगा। ये देखिए, जिस तरह से ये शिव और सती पर क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, इस तरह से कोई भी क्वेश्चन हो सकता है, यात्रा का अंत भी हो सकता है, धूमिल राधिका हो सकता है, या फिर जो आपका राम गोपाल विजयवर्गीय का चित्र है, मेघ बना रखे हैं उन्होंने उसमें, उसकी डिटेलिंग आएगी अभी। तो कोई भी चित्र आपसे पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि शिव और सती नामक चित्र की संयोजन व्यवस्था पर वर्णन कीजिए। तो शिव और सती नामक चित्र में मुख्य आकृति शिव और सती की है, जिसको धरातल के बाईं ओर किंचित ऊंची क्षितिज रेखा, क्षितिज रेखा दोस्तों होती है मतलब जमीन, धरती जहां पर खड़ा हुआ जाता है, बैठा जाता है या चीजों का निर्माण किया जाता है, उसको क्षितिज रेखा बोलते हैं। जैसे कि मुगल लघु चित्र शैली में क्षितिज रेखा थोड़ी सी ऊंची होती थी, लेकिन जो हमारे भारतीय कला रही है जैसे राजस्थानी या पहाड़ी, उसके अंदर क्षितिज रेखा हमारी नीचे रही है और सबसे ज़्यादा क्षितिज रेखा नीचे रही है हमारी पहाड़ी कला में। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं कुछ कुछ मुगल कला जैसा क्षितिज रेखा को थोड़ा ऊपर कलाकार ने दिखाया है। तो दोस्तों क्षितिज रेखा के बाद आ जाते हैं कि धरातल के बीच में यहाँ पे इन आकृतियों को बना गया, बनाया गया है। कलाकार ने चित्र में हर तरह के संयोजन के सिद्धांत का प्रयोग किया है, चाहे वो रेखा हो, रंग हो अथवा रूप हो। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सात पे, राधिका चित्र पर संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए। तो राधिका चित्र कागज पर जल रंग से 1940 ईस्वी में चित्रकार अब्दुल रहमान चुगताई ने बनवाया था और ये टेम्परा और वॉश पद्धति में बना हुआ है। ये राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में रखा गया है आज की डेट में, आप वहां पर जाकर के देख सकते हैं इस चित्र को। और इसके अंदर प्रेमातुर राधिका के मनोभावों को कलात्मक रूप से चित्रकार ने प्रस्तुत किया है। क्योंकि यहाँ पर ये संक्षिप्त नोट था तो हमने इस चित्र की डिटेलिंग नहीं की है। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर एट पर, मेघदूत चित्र में कलाकार ने क्या प्रदर्शित किया है? इस चित्र के रचनात्मक सौंदर्य पर प्रकाश डालिए। तो मेघदूत चित्र में चित्रकार राम गोपाल सॉरी हाँ तो मेघदूत चित्र में चित्रकार राम गोपाल विजयवर्गीय ने नीले आकाश में विशेष लयात्मकता के साथ उड़ते सफेद कपासी बादलों पर सवार प्रेमातुर यक्ष व यक्षिणी को वास्तविक रंग संयोजन से दिखाया है। यानी कि दो आकृति हैं, यक्ष और यक्षिणी। यक्ष मतलब पुरुष और यक्षिणी मतलब महिला। यक्ष के घुंघराले बाल हैं, कानों में मोतियों के कुंडल हैं, गले में मोतियों का हार है, बेहतरीन शारीरिक संरचना है, मुख पर मुस्कान है, हाथों और उंगलियों में कोमलता का एहसास, दाहिने हाथ में कमल पुष्प लिए हुए हरे रंग की विभिन्न आभाओं से अलंकृत वस्त्र उन्होंने पहने हुए हैं और इन सबको बहुत ही ज्यादा बारीक रेखाओं से हमारे कलाकार ने दिखाया है।
बात कर लेते हैं यक्षिणी की। तो यक्षिणी को यक्ष के पीछे यानी कि पीठ से सटकर बैठे हुए दिखाया है। उसका दाहिना हाथ यक्ष के वक्ष पर इस तरह से रखा हुआ दिखाया है मानो दो प्रेमी आलिंगन बद्ध हों। यक्षिणी के बाल सफ़ेद फूलों वाले जूड़े से बंधे हुए दिखाए गए हैं। उनके गले में मोतियों की माला, गुलाबी रंग के वस्त्र जिससे उन्होंने अपने वक्ष स्थल को ढका हुआ है, कमर के नीचे पीला आभायुक्त वस्त्र पहना हुआ है जिस पर सिलवटें दिखाई गई हैं, पैरों में पायल है, हाथों में बाजूबंद है और इसके साथ आंखों में प्रेम और होठों पर प्रसन्नता के भाव हैं। पहला प्रश्न है, स्वतंत्रता के लिए किए जा रहे आंदोलन में किन कलाकारों ने सहयोग किया था और किस प्रकार किया था? तो सबसे पहले थे जिन्होंने सहयोग किया था बंकिम चंद्र चटर्जी। ये एक उपन्यासकार थे। इन्होंने एक बांग्ला उपन्यास लिखा था जिसका नाम है आनंद मठ। आनंद मठ में उन्होंने एक गीत लिखा था, गीत का नाम है वंदे मातरम। वंदे मातरम जो कि हमारा अब राष्ट्रीय गीत कहा जाता है। और वंदे मातरम जब इन्होंने आनंद मठ में लिखा था तो उस वक्त हर किसी व्यक्ति के मुंह पर सिर्फ वंदे मातरम गीत था, जिसने भारतीय जन मानस के मन में और क्रांतिकारियों के मन में नई जोश और चेतना को भर दिया था और वो आज़ादी की लड़ाई में दोबारा से कूद पड़े थे। दूसरा था गगनेंद्रनाथ टैगोर। तो गगनेंद्रनाथ टैगोर और उनके साथी कलाकारों ने 1907, दोस्तों ये 1960 गलत है यहाँ पर, ये होगा 1907। 1907 ईस्वी में Indian society of oriental art नामक संस्था की स्थापना की थी। इस संस्था का मुख्य उद्देश्य था कि मॉडल रिव्यू प्रवासी नामक पत्रिकाओं में कला क्षेत्र के नए प्रतिमानों को प्रकाशित करवाना, यानी कि जो नए चित्र उन दिनों यहाँ पर बन रहे थे उन चित्रों से भारतीय जनता के साथ-साथ विदेशी जनता को भी परिचय करवाना। तीसरा है दोस्तों, अवनींद्रनाथ टैगोर ने चित्र बनाए थे भारत माता और ऊपरी हवा के सिद्ध लोग। तो दोस्तों इन चित्रों से भी भारत में देशभक्ति की भावना लोगों के मन में जगी थी। चौथा है 1919 में हुआ जलियांवाला बाग नर नरसंहार। तो दोस्तों इसके बारे में आप सभी ने आपसे पहले पढ़ा होगा, हिस्ट्री में पढ़ा होगा। तो ये वाला जो नरसंहार हुआ था उस पर गगनेंद्रनाथ टैगोर ने एक चित्र बनाया था और चित्र का नाम था पंजाब में शांति घोषित। इस चित्र ने भी भारतीयों के मन में अंग्रेजों के प्रति घृणा को बहुत अधिक प्रबल कर दिया था। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, Indian society of oriental art की स्थापना क्यों की गई थी? तो Indian society of oriental art की स्थापना 1907 में की गई थी।
गगन, देखिए दोस्तों, अभी ये बिल्कुल सही यहाँ पर 1907 लिखा हुआ है, ऊपर 1960 है, उधर मैंने कट भी किया है, तो आप ध्यान रखिएगा 1907 में गगेंद्र नाथ और उनके साथी कलाकारों ने Indian society of oriental art की स्थापना की थी। इस संस्था का मुख्य उद्देश्य वही था, मॉडर्न रिव्यू और प्रवासी नामक पत्रिकाओं में कला क्षेत्र के नए प्रतिमानों को प्रकाशित करवाना। इस संस्था में मुद्रण की नई तकनीक सीखने के लिए कुछ जिज्ञासु कलाकारों को प्रशिक्षण हेतु यानी सीखने हेतु इंग्लैंड और जापान भेजा जाता था, जहां से वो छपाई की नई विधियों को सीख करके आते थे। छपाई की नई विधियों से मतलब है यहाँ पे छापा कला, ठीक है दोस्तों। तो आ, फिर उस क्योंकि उन दिनों क्या होता था कि छापा चित्रों की मांग बहुत ज़्यादा थी, तो इस कारण कलाकारों को भेजा जाता था। दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन है, भारत माता नामक चित्र किन किन चित्रकारों ने बनाए थे तथा उनमें क्या प्रदर्शित किया गया था? तो भारत माता चित्र का निर्माण निम्न चित्रकारों के द्वारा किया गया। तो सबसे पहले तो अवनींद्रनाथ टैगोर हैं जिन्होंने भारत माता चित्र बनाया। दोस्तों इनका जो ये भारत माता चित्र है वो इन्होंने वॉश पद्धति में बनाया है और भारत माता के रूप में एक महिला को इन्होंने इस चित्र में चित्रित किया है और यह अवनींद्रनाथ टैगोर के प्रमुख चित्रों में से एक है। सेकंड भारत माता चित्र जो है वो श्री पूर्ण घोष ने बनाया है और द्विजेंद्र लाल राय के गीत पर बनाया है और इसके अंदर उन्होंने एक सुंदर तेजस्वी महिला को लाल किनारे वाली नीली साड़ी पहने हुए समुद्र से निकलते हुए या समुद्र के पानी से ऊपर उठते हुए दिखाया है। महिला ने हाथ में पके हुए धान की बालियां पकड़ी हुई हैं। सिर पर बर्फ से ढका हिमालय हीरे जड़ित मुकुट के समान दिखाई देता है और गले में मोतियों का हार झूलता दिखाई पड़ता है। तीसरा चित्र जो दोस्तों बनाया था वो अमृता शेरगिल ने बनाया था और इन्होंने इस चित्र को यथार्थता यानी कि जो रियलिटी थी उस पर आधारित बनाया था। तो इस चित्र में एक वृद्ध महिला को सफ़ेद साड़ी पहने हुए अपनी गोद में एक नन्हा बालक लेते हुए उन्होंने चित्रित किया है। महिला की साड़ी पुरानी और फटी हुई है, जिसके पास में खड़ी एक बालिका, जिसको पास में खड़ी एक बालिका ने पकड़ा हुआ है। तो यहाँ पे जिसको पकड़ा हुआ से मतलब है बच्चे की साड़ी को पकड़ा हुआ है, भारत माता की साड़ी को पकड़ा हुआ है एक छोटी बच्ची ने जो कि खड़ी है। और महिला के चेहरे पर आ, महिला के चेहरे पर कष्ट व वेदना के चिन्ह दिखाई पड़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, हिंदू मुस्लिम एकता को ब्रिटिश शासकों द्वारा कैसे भंग किया गया और इसके क्या दूरगामी परिणाम हुए? तो 1905 ईस्वी में हिंदू मुस्लिम एकता को भंग करने के लिए ब्रिटिश सरकार ने क्या किया, बंगाल विभाजन कर दिया, जिसका परिणाम ये हुआ कि बंगाल ही नहीं बल्कि पूरे भारत में ब्रिटिश शासन के विरुद्ध आंदोलन होने लगे, प्रतिक्रियाएं होने लगी। सभी भारतवासियों के द्वारा स्वतंत्रता की मांग की जाने लगी। लोगों ने अपने स्तर पर अलग-अलग तरीके से गुस्से को अभिव्यक्त करना शुरू कर दिया। ऐसे में बंगाल के कुछ प्रतिष्ठित चित्रकारों में कला प्रेमियों ने 1900, देखो दोस्तों यहाँ पे वापस से 1960 है तो ये चीज़ गलत है, ये 1907 ना हो करके, 1960 ना हो करके 1907 है, है ना। और 1907 अगर मैं लिख पाई तो मैं ज़रूर लिखूंगी, यस 1907। तो 1907 ईस्वी में Indian society of oriental art नामक संस्था की स्थापना की, जिसका प्रमुख उद्देश्य मॉडल रिव्यू और प्रवासी नामक पत्रिकाओं में कला क्षेत्र के नए प्रतिमान को स्थापित करना था। इस संस्था में मुद्रण की नई तकनीक सीखने के लिए कुछ जिज्ञासु कलाकारों को प्रशिक्षण हेतु इंग्लैंड में, इंग्लैंड से इंग्लैंड में और जापान में भेजा गया। छपाई की नई विधियों से उन लोकप्रिय चित्रों को बेहतर ढंग से ज़्यादा संख्या में छापा गया, जिसकी हर जगह मांग थी, और उसको यूरोप में भी भेजा गया। किसको यूरोप में भेजा गया? जो चित्रों को हमने छपवाया, कहाँ पे? मॉडर्न रिव्यू और प्रवासी नामक पत्रिका में। उन चित्रों को, यानी कि इन पत्रिकाओं में छपे हुए हमारे चित्रों को यूरोप भेजा गया, जिससे कि वहाँ के लोग भी भारतीय कला की गरिमा से परिचित हो सकें। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। क्वेश्चन नंबर फाइव है, बंकिम चंद्र चटर्जी को किस कारण पहचान मिली? तो बंकिम चंद्र चटर्जी को उनके गीत वंदे मातरम से पहचान मिली और ये गीत उन्होंने अपने उपन्यास आनंद मठ में लिखा था। आनंद मठ बंगला भाषा में लिखा एक उपन्यास है। बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा रचित वंदे मातरम गीत ने सभी देशवासियों व क्रांतिकारियों में जोश और नई चेतना का संचार कर दिया था। क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारतीय कलाकारों के सहयोग को राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन के दृष्टिकोण से आंकलन कीजिए। इसका आंसर होगा फ्रेंड्स, भारत के राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन में सभी देशवासी शामिल थे। कुछ राजनीति में शामिल होकर स्वतंत्रता की मांग कर रहे थे तो कुछ आंदोलन में सत्याग्रह के माध्यम से स्वतंत्रता की मांग कर रहे थे। किसके समक्ष? ब्रिटिश सरकार के समक्ष। ऐसे में भारतीय कलाकारों ने भी राष्ट्र स्वतंत्रता आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। भारत के जनमानस तक, आम जनता तक देशभक्ति की भावना को पहुंचाने का काम ही चित्रकारों का, कलाकारों का और लेखकों का था, जो कि उन्होंने किया। अगर हम उदाहरण के लिए देखें तो बंकिम चंद्र चटर्जी ने जो गीत लिखा था वंदे मातरम, उन्होंने सभी क्रांतिकारियों के मन में, जनमानस के मन में जोश व चेतना का संचार किया, जिससे कि वो आ, बहुत आ, आ, स्वतंत्रता प्राप्ति के आंदोलन में जी जान से लग गए। इसी तरह अवनींद्रनाथ टैगोर द्वारा उनका जो चित्र थे भारत माता और ऊपरी हवा के सिद्ध लोग ने भी भारतवासियों के मन में देशभक्ति की भावना को प्रज्वलित कर दिया। इसी तरह श्री पूर्ण घोष ने जो भारत माता का चित्र बनाया था, उस चित्र की भी लोगों ने अपने मन में जगह बना ली। और अमृता शेरगिल ने अपने चित्र भारत माता को जिस हाल में दिखाया, उसे देखकर भी भारतीय लोगों के मन में स्वतंत्रता की मांग और तेज हो गई। चित्रकार नंदलाल बोस ने जिस तरह कांग्रेस अधिवेशन में ग्रामीण दृश्यों से हरिपुरा पांडाल को सजाया, उससे भी भारत को स्वतंत्र कराने का संदेश जनमानस तक पहुंचा। एक तरह से कहा जा सकता है कि भारत, स्वतंत्र भारत की मांग को जनमानस तक पहुंचाने का काम भारतीय कलाकारों ने किया। क्वेश्चन नंबर सेवन है फ्रेंड्स, भारतीय किसान नामक कृति की ख्याति का कारण बताइए। तो इसका आंसर होगा, भारतीय किसान चित्र नंदलाल बोस द्वारा चित्रित है। नंदलाल बोस अवनींद्रनाथ टैगोर के शिष्य थे। अवनींद्रनाथ के बाद शांति निकेतन कला भवन के प्राचार्य के रूप में नंदलाल बोस ने काम किया और बंगाल शैली को आगे बढ़ाया। ये चित्र कांग्रेस अधिवेशन, यह चित्र से मतलब है भारतीय कृषक, जिस चित्र के बारे में हम बात कर रहे हैं, ये वाला जो चित्र है कांग्रेस अधिवेशन के हरिपुरा पांडाल में नंदलाल बोस द्वारा बनाया गया था। ये चित्र वॉश और टेम्परा पद्धति में बनाया गया है। भारतीय कृषक हरिपुरा पांडाल में बनाए गए चित्र समूह में से एक छोटा सा दृश्य है, जिसके अंदर एक किसान को धोती कुर्ता पहने हुए हल की मदद से दो बैलों के माध्यम से खेती करते हुए दिखाया गया है। चित्र के सुंदर अंकन के साथ साथ इस चित्र के माध्यम से जिस प्रकार चित्रकार ने भारतीय किसानों को, भारतीय परंपरा एवं संस्कृति को, भारत के आर्थिक ढांचे को दिखाने का प्रयास किया है, वह इस चित्र की ख्याति का मूल कारण है। कांग्रेस अधिवेशन में बने इस चित्र को देखकर भारतीय किसानों को लगा कि कांग्रेस ही एक ऐसी राजनीतिक पार्टी है जो ब्रिटिश सरकार से लोहा ले सकती है और उनकी मांगों को पूरा करा सकती है। भारत की जनता व भारतीय किसानों ने इस चित्र के साथ खुद को जोड़ा और स्वतंत्रता आंदोलन में अपनी भागीदारी दी।
लेते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज को वर्तमान रूप में कब स्वीकृत किया गया? तो भारतीय संविधान सभा के द्वारा 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में तिरंगे के वर्तमान स्वरूप को भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के रूप में स्वीकृति प्रदान की गई थी। क्वेश्चन नंबर सेकेंड, राष्ट्रीय ध्वज को स्वीकृत करने से पहले किन किन बिंदुओं पर गहन विचार विमर्श हुआ था? दोस्तों ये वर्ड यहाँ पर गलत है।
तो ये है इसका आंसर नंबर टू। भारत के लोगों की भावनाओं, राजनीतिक व सामाजिक आकांक्षाओं तथा स्वतंत्रता के लिए संघर्षरत आंदोलनकारियों की चाहतों को ध्यान में रखते हुए गहन विचार विमर्श के बाद भारतीय तिरंगे झंडे के वर्तमान स्वरूप को 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में भारतीय संविधान सभा के अंतर्गत स्वीकृति प्रदान की गई थी। क्वेश्चन नंबर तीन, राष्ट्रीय ध्वज की संरचना का प्रतीकात्मक विश्लेषण विश्लेषण कीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो इसका आंसर होगा, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को तिरंगा कहा जाता है और यह तिरंगा इसके तीन रंगों के कारण कहा जाता है। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज में तीन रंगों की छत्तीस पट्टियाँ हैं। सबसे ऊपर नारंगी रंग, बीच में सफ़ेद और सबसे नीचे हरे रंग की पट्टी है। सफ़ेद रंग की पट्टी पर एक नेवी ब्लू कलर से चक्र बना है जो कि सारनाथ का अशोक स्तंभ से लिया गया है। इस चक्र में 24 तिलियां हैं जो कि दिन के 24 घंटों का प्रतिनिधित्व करती हैं। नारंगी रंग साहस और वीरता को दिखलाता है, सफ़ेद रंग शांति का प्रतीक है, तो वहीं हरा रंग हरियाली और खुशहाली का प्रतीक माना जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर, भारत के राष्ट्रीय ध्वज के विकास की चरणबद्ध व्याख्या कीजिए। इसका आंसर होगा फ्रेंड्स, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज का विकास तीन चरणों में हुआ है, जिसका विवरण निम्नलिखित है। प्रथम चरण, कलकत्ता के पारसी बागान में 7 अगस्त 1906 को कांग्रेस की सभा का आयोजन किया गया। यहीं पर भारतीय लोगों की भावनाओं को व्यक्त करता एक ध्वज फहराया गया, जिसे पहला राष्ट्रीय ध्वज कहा जा सकता है। इसमें हरे, पीले व लाल रंग की तीन क्षैतिज समानुपातिक पट्टियां थीं। शीर्ष पर हरी पट्टी में आठ सफेद कमल एक सीध में अंकित किए गए थे। मध्य की पीली पट्टी में गहरे रंग से वंदे मातरम देवनागरी लिपि में अंकित किया गया था, जबकि नीचे की लाल पट्टी में बाईं ओर सफेद रंग से सूर्य तथा दाहिनी ओर अर्धचंद्र तथा उसके ऊपर एक सितारा अंकित था। बात कर लेते हैं द्वितीय चरण की। तो दूसरा ध्वज 1921 ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की विजयवाड़ा, जिसको बैजवाड़ा भी कहा जाता है, अधिवेशन के दौरान आंध्र प्रदेश के एक उत्साही युवक पिंगली वेंकैया ने तैयार करके अधिवेशन के संचालक मोहनदास करमचंद गांधी को सौंपा था। यह ध्वज दो क्षैतिज हरी व लाल पट्टी से बना था तथा मध्य में गांधी चरखा अंकित था। हरी पट्टी मुस्लिम समुदाय का प्रतिनिधित्व करती थी तो लाल पट्टी हिंदुओं का प्रतिनिधित्व करती थी, जबकि चरखा क्रांतिकारियों का प्रतीक चिन्ह था।
चरखे को उन्नति का घोतक माना जाता था। बात कर लेते हैं तृतीय चरण की। तृतीय ध्वज, जिसे कि वर्तमान का तिरंगा कहा जाता है, भारतीय संविधान सभा ने 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के रूप में स्वीकृत किया था। ध्वज के इस रूप को भारत के लोगों की भावनाओं, राजनीतिक व सामाजिक आकांक्षाओं तथा स्वतंत्रता के लिए संघर्षरत आंदोलनकारियों की चाहतों को ध्यान में रखते हुए गहन विचार विमर्श के बाद स्वीकृति प्रदान की गई थी। देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। तो भारत का राष्ट्रीय ध्वज कब और कहाँ कराया नहीं है, ये होगा यहाँ पर फहराया जा सकता है। तो भारत का राष्ट्रीय ध्वज भारत की लोगों की आशाओं और आकांक्षाओं का प्रतिरूप है। यह राष्ट्रीय गौरव का प्रतीक है। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को कब और कहाँ फहराया जा सकता है, इसका विवरण निम्नलिखित है। नंबर एक, जब भी ध्वज फहराया जाए तो उसे सम्मानपूर्ण स्थान दिया जाए, उसे ऐसी जगह लगाया जाए जहाँ से वह स्पष्ट रूप से दिखाई दे। पॉइंट नंबर टू, सरकारी भवन पर ध्वज रविवार और अन्य छुट्टियों के दिन में भी सूर्योदय से सूर्यास्त तक फहराया जा सकता है। विशेष अवसरों पर इसे रात को भी फहराया जा सकता है। पॉइंट नंबर तीन, ध्वज को सदा स्फूर्ति से फहराया जाए और धीरे धीरे आदर के साथ उतारा जाए। फहराते और उतारते समय बिगुल बजाया जाता है, तो इस बात का ध्यान रखा जाए कि ध्वज को बिगुल की आवाज़ के साथ ही फहराया और उतारा जाए। पॉइंट नंबर फोर, जब ध्वज किसी भवन की खिड़की, बालकनी या अगले हिस्से से आड़ा या तिरछा फहराया जाए तो ध्वज को बिगुल की आवाज़ के साथ ही फहराया और उतारा जाए। पॉइंट नंबर फाइव, ध्वज का प्रदर्शन सभा मंच पर किया जाता है तो उसे इस प्रकार फहराया जाए कि जब वक्ता का मुंह श्रोताओं की ओर हो तो ध्वज उनके दाहिनी ओर हो। पॉइंट नंबर सिक्स, ध्वज किसी अधिकारी की गाड़ी पर लगाया जाए तो उसे सामने की ओर बीचों बीच या कार के दाईं ओर लगाया जाए। पॉइंट नंबर सेवन, फटा या मैला ध्वज नहीं फहराया जाता है। पॉइंट नंबर एट, ध्वज केवल राष्ट्रीय शोक के अवसर पर ही आधा झुका रहता है। पॉइंट नंबर नाइन, किसी दूसरे ध्वज या पताका को राष्ट्रीय ध्वज से ऊंचा या ऊपर नहीं लगाया जाएगा, ना ही उसको बराबर में ही रखा जाएगा। पॉइंट नंबर टेन, ध्वज पर कुछ भी लिखा या छपा नहीं होना चाहिए। तो दोस्त
फर्स्ट से क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है दोस्तों यहाँ पर आधुनिक भारतीय कला में कला की किन विधाओं को शामिल किया गया है। तो दोस्तों इसका आंसर हम कुछ इस तरह से लिख सकते हैं कि आधुनिक भारतीय कला में कई विधाओं को शामिल किया गया है, जैसे कि रेखाचित्र, फोटोग्राफी, आधुनिक शिल्पकला। इसके अंतर्गत पश्चिमी यूरोपीय शैली को भी महत्व दिया गया है। प्राचीन परंपरा पर आधारित भारतीय कला को महत्व नहीं दिया गया। नेक्स्ट है,
क्वेश्चन नंबर टू, कला की आधुनिक प्रवृत्तियों से आप क्या समझते हो? आधुनिक आपको पता ही है, हमने चैप्टर में भी पढ़ा है, हम आधुनिक दौर की यहाँ पे बात कर रहे हैं लगभग बीसवीं शताब्दी की कला के क्षेत्र में दोस्तों। तो इसका आंसर होगा कि कलाकारों ने नए तरीकों और सामग्रियों को कला के कार्यों में नए विचारों के साथ प्रयोग किया, इसे ही कला की आधुनिक प्रवृत्ति कहा जाता है। किस चीज को? नए तरीकों और सामग्रियों के अलग तरीके के प्रयोग को, यानी कि नए विचारों के साथ प्रयोग को आधुनिक प्रवृत्ति कहा गया। इसकी विशेषता क्या है? कल्पनात्मक, कल, कल्पनात्मकता की ओर झुकाव आधुनिक कला की विशेषता है। इसके अतिरिक्त अभिव्यंजनावाद, घनवाद, प्रभाववाद, नवप्रभाववाद, यथार्थवाद, ये सभी कला की आधुनिक प्रवृत्तियां ही कही जाती हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड, वे कौन से मापदंड हैं जिनसे कोई कलाकार अपने आप को आधुनिक सिद्ध कर सकता है? तो इसका आंसर कुछ ऐसे हो सकता है कि अपनी कला में कलात्मकता का अधिक विकास करके अथवा आधुनिक भारतीय कला की विधाओं को अपनी कला में शामिल करके तथा प्राचीन परंपरावादी कला को त्याग कर खुद को आधुनिक सिद्ध किया जा सकता है। जैसे कि अभिव्यंजनावाद का प्रयोग करके रविंद्रनाथ टैगोर ने अथवा क्यूबिज्म यानी कि घनवाद का प्रयोग करके गगनेंद्रनाथ टैगोर ने खुद की कला को आधुनिक कला बनाया। क्वेश्चन नंबर फोर, प्रगतिशील कलाकार समूह के प्रमुख कलाकारों व उनकी उपलब्धियों का वर्णन कीजिए। प्रगतिशील कलाकार समूह को दोस्तों पैग ग्रुप के नाम से भी जाना जाता है। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि पैग कलाकार समूह की उपलब्धि बतानी है तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, पैग ग्रुप और प्रगतिशील कलाकार ग्रुप एक ही है। तो इसके प्रमुख कलाकार हैं दोस्तों फ्रांसिस न्यूटन सुजा, मकबूल फिदा हुसैन जिसको कि हम एम एफ हुसैन के नाम से भी जानते हैं, सैयद हैदर रजा, के जी आरा एवं के जी सुब्रमण्यम। इसके अतिरिक्त और भी बहुत से कलाकार हैं जो पैग ग्रुप के सदस्य हुए, लेकिन आरंभिक सदस्यों में हम इन्हीं को जानते हैं। शुरू करते हैं आरा, रजा एवं सुजा। इन्होंने मिलकर उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में प्रगतिशील कलाकार समूह, जिसको कि पैग ग्रुप के नाम से भी जाना जाता है, नामक संस्था का गठन किया। इस संगठन के कलाकारों ने बंगाल कला शैली को एक तरह से नकार दिया तथा उसके स्थान पर इंटरनेशनल मॉडर्न आर्ट का स्वागत किया। इस संगठन के एक सदस्य फ्रांसिस न्यूटन सुजा ने अपनी नई कृतियों के माध्यम से विश्व स्तरीय ऊंचाइयों को छुआ। उनकी इन रचनाओं में यूरोपीय शैली के क्यूबिज्म एवं प्रभाववाद को अधिक महत्व दिया था।
एम एफ हुसैन ने भी अपनी रचनाओं में विश्व विश्व स्तरीय चित्रकला शैली को स्थान दिया और प्रसिद्धि के सोपान चढ़े। लेकिन उन्होंने क्या किया कि वो भारतीय सिनेमा जगत से जुड़ गए और उसी के लिए चित्र बनाने लगे। इसी संगठन के एक और कलाकार हैं जिनका नाम है के जी सुब्रमण्यम। इन्होंने प्रचलित लोक कलाओं में परंपराओं को तत्कालीन नवीन कला तकनीकों के बेहतरीन संयोजन से विकसित करने की कोशिश की, जो कि कला के क्षेत्र में एक नवीन प्रयोग था। तो दोस्तों लास्ट में क्या हुआ कि 1956 ईस्वी में इस संगठन को समाप्त कर, और समाप्ति का कारण क्या था कि सभी कलाकार अपनी अपनी कला में और नवीन प्रयोग करने लगे थे। अब उनको लगा कि हमें किसी एक ग्रुप की आवश्यकता नहीं है और हमें अपनी कला में प्रयोग करने हैं जिससे कि हम नए कलाकारों के साथ भी तालमेल बैठा सकें। तो दोस्तों ये था आपका चैप्टर। मदर टेरेसा नामक चित्र में क्या प्रदर्शित किया गया है, इसके रचनात्मक संयोजन का वर्णन कीजिए। तो मदर टेरेसा चित्र के चित्रकार का नाम मकबूल फिदा हुसैन है, जिसको एम एफ हुसैन बोल देते हैं हम। और इस चित्र में इन्होंने ममतामयी मदर टेरेसा तथा उनकी संस्था द्वारा किए जा रहे मानवीय संवेदनाओं से परिपूर्ण विभिन्न कार्यों रूपों को दर्शाया है। नीले बॉर्डर वाली साड़ी को चित्रकार ने इस तरह से विस्तारित किया है कि उसमें धर्म, जाति, नस्ल में रंग भेद जैसे विकृत भावनाओं से परे रंगीत रंग रहित चेहरे का आभास होता है। उस साड़ी के एक सिरे द्वारा अनाथ बेघर बच्चों का प्रतिनिधित्व करती एक बालिका को ममतामयी आश्रय प्रदान किया गया है, तो दूसरी ओर एक बीमार को घुटनों पर लेटे हुए दिखाया गया है। एक दाहिना हाथ उन्हें आशा, धैर्य तथा हिम्मत रखने का संकेत देता प्रतीत होता है। नीले बॉर्डर के साथ चित्रित पीली साड़ी वाली आकृति एक शिशु का लालन पालन ममता मई आंचल में करती, देखो दोस्तों यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, ये नहीं ना होके मई है, ममता मई आंचल में करती दिखाई पड़ती है। इस तरह इस चित्र को तीन चरणों में बांटकर चित्रकार ने अपनी भावना को अभिव्यक्ति दी है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है आपका, राम समुद्र का मद मर्दन करते हुए। मद का मतलब होता है अभिमान, मैंने पहले भी बताया था। तो अभिमान चूर्ण चूर्ण करते हुए, घमंड तोड़ते हुए नामक चित्र में किस विषय को चुना गया है? क्या कलाकार चित्र के द्वारा उसे प्रकट करने में सफल रहा है? तो देख लेते हैं इसका आंसर। राम समुद्र का मद मर्दन करते हुए चित्र का विषय हिंदू धर्म की पवित्र धार्मिक पुस्तक रामायण से लिया गया है।
इस चित्र में चित्रकार के द्वारा रामायण में घटित होने वाली उस घटना को चित्रकार ने साकार रूप से चित्रित किया है, जिसके अंतर्गत श्री राम समुद्र को पार करने के लिए रास्ता मांगने की गुहार लगाते हैं, लेकिन समुद्र अपने अभिमान में चूर होकर श्री राम की पुकार को नकार देते हैं, जिससे श्री राम समुद्र को सुखाने की चेतावनी देते हुए धनुष पर बाण चढ़ाते हैं। राम को क्रोध में देखकर समुद्रदेव बाहर आते हैं और उनसे विनती करते हैं कि वे उन्हें क्षमा कर दें। हमें लगता है राजा रवि वर्मा इस पूरे दृश्य को साकार रूप देने में पूरी तरह से सक्षम रहे हैं। चित्र में श्री राम को सफेद धोती पहने तथा हाथ में धनुष बाण पकड़े चित्रित किया गया है तथा समुद्र देव को लहरों के बीच में अपनी दोनों पत्नी के साथ चित्रित किया गया है। चित्र को देखकर ऐसा आभास होता है कि यह घटना अभी कहीं पर घटित हुई है। तो दोस्तों आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पे। क्वेश्चन नंबर तीन है, माँ और बच्चा नामक चित्र में कला की शैलीगत विशेषताओं पर लेख लिखिए। तो यहाँ पर माँ और बच्चा चित्र की शैलीगत विशेषताएं बच्चों आपको बतानी है। तो माँ और बच्चा चित्र के चित्रकार का नाम जामिनी रॉय, यामिनी रॉय, जैमिनी रॉय, सारी एक ही बात है। तो यामिनी रॉय की कला लोक कला और आधुनिक कला का सम्मिश्रण है। माँ और बच्चा चित्र में भी यह विशेषता देखने के लिए मिलती है। कौन सी विशेषता? मतलब चित्र के अंदर आधुनिकता का भी सम्मिश्रण हमें देखने मिलता है और पारंपरिकता का भी आ, कुछ पुट हमें इस चित्र में देखने मिलता है। इस तरह से यामिनी राय का माँ और बच्चा चित्र आधुनिक और परंपरागत शैली से मिलकर बने आदित्यपूर्ण कृति है। इस चित्र की विशेषता इसके सपाट पीले, गहरे भूरे, सफेद व सिंदूरी रंगों का अद्भुत सौजन्य है। दोस्तों यहाँ पे जो कैमरा लिखा हुआ है ये कैमरा नहीं है, ये टेम्परा है। टेम्परा विधि से बनाई गई इस चित्र में माँ और बच्चे के बीच में असीम प्रेम को दिखाया गया है। स्त्रीत्व की संपूर्णता में मातृत्व की अनिवार्यता भारतीय दर्शन को भी यहाँ पर चित्रकार ने दिखाया है। अलंकारों की कमी को पूरा करने के लिए चित्रकार ने चित्र में हरे, सफेद, ये स्लेट ना होकर के सफेद है, काले रंग पर रेखाओं के बीच बेहतरीन संयोजन स्थापित किया है। दोनों मानवाकृतियों के चेहरे के भाव तथा आंखों का आकार लगभग समान है, परंतु विस्मयकारी है। इस चित्र की कोमलता और लयात्मक रेखाओं ने इस चित्र को विशिष्ट बना दिया है।
देख लेते हैं question number four. Question number four है, राजा रवि वर्मा की अन्य प्रमुख कृतियों का विवरण दीजिए। तो राजा रवि वर्मा को भारत के पौराणिक चित्रकार के रूप में जाना जाता है। इन्होंने छाया प्रकाश का प्रयोग करके सर्वप्रथम भारत में तेल रंगों से चित्रांकन करना आरंभ किया। इस कारण इन्हें भारत का पहला तेल चित्रकार के रूप में भी जाना जाता है। तो दोस्तों, भारत के पहले तेल चित्रकार थे राजा रवि वर्मा। और इस पर एक क्वेश्चन भी मैंने जीएस जीके वाला जो अभी इन दिनों मैंने चलाया है, जो मैं रोज़ एक वीडियो डालती हूँ जिसमें मैं कुछ जीके और जीएस के क्वेश्चन अपलोड करती हूँ, उसके अंदर भी ये क्वेश्चन आपका दिया हुआ था। तो राजा रवि वर्मा की अन्य प्रमुख कृतियाँ हैं श्री कृष्ण, हरिश्चंद्र, रावण और जटायु, इंद्रजीत की विजय, भारतीय विक्रेता और शकुंतला का दुष्यंत को पत्र। ये जो भारतीय विक्रेता है, ये भारतीय फल विक्रेता यानी कि फ्रूट सेलर है। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका, ग्रामीण परिवेश पर आधारित अमृता शेरगिल के चित्र हल्दी चक्की का विवेचन कीजिए। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, देख लेते हैं इसको। हल्दी चक्की चित्र में हरे पीले गहरे रंग से धुंधली पृष्ठभूमि में तीन महिला आकृति को दो बड़े वृक्ष के हल्दी पीसने वाली चक्की के इर्द गिर्द बैठे हुए दिखाया है। इसके अतिरिक्त एक महिला को काले लिबास में वृक्ष के दोनों तनों के पीछे अपने दाहिने हाथ को कान के पास तक ऊपर उठाए चित्रित किया गया है। सभी के परिधान चटक हैं, लाल और सफेद रंग से चित्रित हैं। एक महिला को चक्की का हैंडल पकड़े हुए दिखाया गया है। चित्र में एक बालिका को वृक्ष के मूल तने से पीठ सटाए बैठे हुए दिखाया गया है, जिसने अपने दाहिने हाथ में वृक्ष की एक डाली को पकड़ा हुआ है। इस चित्र में महिला के चेहरे स्पष्ट नहीं हैं, किंतु एक महिला ने जो अपने पैरों में आभूषण पहना है उसको चित्रकार ने बहुत अच्छे से दिखाया है। वृक्ष के तने महिलाओं द्वारा पहने गए परिधान क्षेत्र की विशेषता, मतलब वृक्षों के तने और महिलाओं के जो वस्त्र उन्होंने पहने हुए हैं, यानी कि परिधान जो उन्होंने पहने हुए हैं, वो उस जगह की यानी क्षेत्र की विशिष्टता यानी विशेषता को दर्शाते हैं। अमृता शेरगिल ने अपने चित्रों में भारतीय परिवेश में महिलाओं की दुर्दशा में काम के बोझ को अपनी रचनाओं में महत्वपूर्ण स्थान दिया है और उनके चित्रों के विषय भी लगभग यही रहे हैं। तो दोस्त, मदर टेरेसा नामक चित्र में क्या प्रदर्शित किया गया है, इसके रचनात्मक संयोजन का वर्णन कीजिए। तो मदर टेरेसा चित्र के चित्रकार का नाम मकबूल फिदा हुसैन है, जिसको एम एफ हुसैन बोल देते हैं हम। और इस चित्र में इन्होंने ममतामयी मदर टेरेसा तथा उनकी संस्था द्वारा किए जा रहे मानवीय संवेदनाओं से परिपूर्ण विभिन्न कार्यों रूपों को दर्शाया है।
नीले बॉर्डर वाली साड़ी को चित्रकार ने इस तरह से विस्तारित किया है कि उसमें धर्म, जाति, नस्ल में रंग भेद जैसे विकृत भावनाओं से परे रंगीत रंग रहित चेहरे का आभास होता है। उस साड़ी के एक सिरे द्वारा अनाथ बेघर बच्चों का प्रतिनिधित्व करती एक बालिका को ममतामयी आश्रय प्रदान किया गया है तो दूसरी ओर एक बीमार को घुटनों पर लेटे हुए दिखाया गया है। एक दाहिना हाथ उन्हें आशा, धैर्य तथा हिम्मत रखने का संकेत देता प्रतीत होता है। नीले बॉर्डर के साथ चित्रित पीली साड़ी वाली आकृति एक शिशु का लालन पालन ममता मई आंचल में करती। देखो दोस्तों, यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, ये नहीं ना होके मई है। ममता मई आंचल में करती दिखाई पड़ती है। इस तरह इस चित्र को तीन चरणों में बांटकर चित्रकार ने अपनी भावना को अभिव्यक्ति दी है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है आपका, राम समुद्र का मद मर्दन करते हुए। मद का मतलब होता है अभिमान, मैंने पहले भी बताया था। तो अभिमान चूर्ण चूर्ण करते हुए, घमंड तोड़ते हुए नामक चित्र में किस विषय को चुना गया है? क्या कलाकार चित्र के द्वारा उसे प्रकट करने में सफल रहा है? तो देख लेते हैं इसका आंसर। राम समुद्र का मद मर्दन करते हुए चित्र का विषय हिंदू धर्म की पवित्र धार्मिक पुस्तक रामायण से लिया गया है। इस चित्र में चित्रकार के द्वारा रामायण में घटित होने वाली उस घटना को चित्रकार ने साकार रूप से चित्रित किया है, जिसके अंतर्गत श्री राम समुद्र को पार करने के लिए रास्ता मांगने की गुहार लगाते हैं, लेकिन समुद्र अपने अभिमान में चूर होकर श्री राम की पुकार को नकार देते हैं, जिससे श्री राम समुद्र को सुखाने की चेतावनी देते हुए धनुष पर बाण चढ़ाते हैं। राम को क्रोध में देखकर समुद्रदेव बाहर आते हैं और उनसे विनती करते हैं कि वे उन्हें क्षमा कर दें। हमें लगता है राजा रवि वर्मा इस पूरे दृश्य को साकार रूप देने में पूरी तरह से सक्षम रहे हैं। चित्र में श्री राम को सफेद धोती पहने तथा हाथ में धनुष बाण पकड़े चित्रित किया गया है तथा समुद्र देव को लहरों के बीच में अपनी दोनों पत्नी के साथ चित्रित किया गया है। चित्र को देखकर ऐसा आभास होता है कि यह घटना अभी कहीं पर घटित हुई है। तो दोस्तों आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पे। क्वेश्चन नंबर तीन है, माँ और बच्चा नामक चित्र में कला की शैलीगत विशेषताओं पर लेख लिखिए। तो यहाँ पर माँ और बच्चा चित्र की शैलीगत विशेषताएं बच्चों आपको बतानी है।
तो माँ और बच्चा चित्र के चित्रकार का नाम जामिनी रॉय, यामिनी रॉय, जैमिनी रॉय, सारी एक ही बात है। तो यामिनी रॉय की कला लोक कला और आधुनिक कला का सम्मिश्रण है। माँ और बच्चा चित्र में भी यह विशेषता देखने के लिए मिलती है। कौन सी विशेषता? मतलब चित्र के अंदर आधुनिकता का भी सम्मिश्रण हमें देखने मिलता है और पारंपरिकता का भी आ, कुछ पुट हमें इस चित्र में देखने मिलता है। इस तरह से यामिनी राय का माँ और बच्चा चित्र आधुनिक और परंपरागत शैली से मिलकर बने आदित्यपूर्ण कृति है। इस चित्र की विशेषता इसके सपाट पीले, गहरे भूरे, सफेद व सिंदूरी रंगों का अद्भुत सौजन्य है। दोस्तों यहाँ पे जो कैमरा लिखा हुआ है ये कैमरा नहीं है, ये टेम्परा है। टेम्परा विधि से बनाई गई इस चित्र में माँ और बच्चे के बीच में असीम प्रेम को दिखाया गया है। स्त्रीत्व की संपूर्णता में मातृत्व की अनिवार्यता भारतीय दर्शन को भी यहाँ पर चित्रकार ने दिखाया है। अलंकारों की कमी को पूरा करने के लिए चित्रकार ने चित्र में हरे, सफेद, ये स्लेट ना होकर के सफेद है, काले रंग पर रेखाओं के बीच बेहतरीन संयोजन स्थापित किया है। दोनों मानवाकृतियों के चेहरे के भाव तथा आंखों का आकार लगभग समान है, परंतु विस्मयकारी है। इस चित्र की कोमलता और लयात्मक रेखाओं ने इस चित्र को विशिष्ट बना दिया है। देख लेते हैं question number four. Question number four है, राजा रवि वर्मा की अन्य प्रमुख कृतियों का विवरण दीजिए। तो राजा रवि वर्मा को भारत के पौराणिक चित्रकार के रूप में जाना जाता है। इन्होंने छाया प्रकाश का प्रयोग करके सर्वप्रथम भारत में तेल रंगों से चित्रांकन करना आरंभ किया। इस कारण इन्हें भारत का पहला तेल चित्रकार के रूप में भी जाना जाता है। तो दोस्तों भारत के पहले तेल चित्रकार थे राजा रवि वर्मा। और इस पर एक क्वेश्चन भी मैंने जीएस जीके वाला जो अभी इन दिनों मैंने चलाया है, जो मैं रोज़ एक वीडियो डालती हूँ जिसमें मैं कुछ जीके और जीएस के क्वेश्चन अपलोड करती हूँ, उसके अंदर भी ये क्वेश्चन आपका दिया हुआ था। तो राजा रवि वर्मा की अन्य प्रमुख कृतियाँ हैं श्री कृष्ण, हरिश्चंद्र, रावण और जटायु, इंद्रजीत की विजय, भारतीय विक्रेता और शकुंतला का दुष्यंत को पत्र। ये जो भारतीय विक्रेता है ये भारतीय फल विक्रेता यानी कि फ्रूट सेलर है। Question number five, Mother Teresa नामक चित्र में क्या प्रदर्शित किया गया है, इसके रचनात्मक संयोजन का वर्णन कीजिए। तो मदर टेरेसा चित्र के चित्रकार का नाम मकबूल फिदा हुसैन है, जिसको एम एफ हुसैन बोल देते हैं हम। और इस चित्र में इन्होंने ममतामयी मदर टेरेसा तथा उनकी संस्था द्वारा किए जा रहे मानवीय संवेदनाओं से परिपूर्ण विभिन्न कार्यों रूपों को दर्शाया है।
नीले बॉर्डर वाली साड़ी को चित्रकार ने इस तरह से विस्तारित किया है कि उसमें धर्म, जाति, नस्ल में रंग भेद जैसे विकृत भावनाओं से परे रंगीत रंग रहित चेहरे का आभास होता है। उस साड़ी के एक सिरे द्वारा अनाथ बेघर बच्चों का प्रतिनिधित्व करती एक बालिका को ममतामयी आश्रय प्रदान किया गया है तो दूसरी ओर एक बीमार को घुटनों पर लेटे हुए दिखाया गया है। एक दाहिना हाथ उन्हें आशा, धैर्य तथा हिम्मत रखने का संकेत देता प्रतीत होता है। नीले बॉर्डर के साथ चित्रित पीली साड़ी वाली आकृति एक शिशु का लालन पालन ममता मई आंचल में करती। देखो दोस्तों, यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, ये नहीं ना होके मई है। ममता मई आंचल में करती दिखाई पड़ती है। इस तरह इस चित्र को तीन चरणों में बांटकर चित्रकार ने अपनी भावना को अभिव्यक्ति दी है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है आपका, राम समुद्र का मद मर्दन करते हुए। मद का मतलब होता है अभिमान, मैंने पहले भी बताया था। तो अभिमान चूर्ण चूर्ण करते हुए, घमंड तोड़ते हुए नामक चित्र में किस विषय को चुना गया है? क्या कलाकार चित्र के द्वारा उसे प्रकट करने में सफल रहा है? तो देख लेते हैं इसका आंसर। राम समुद्र का मद मर्दन करते हुए चित्र का विषय हिंदू धर्म की पवित्र धार्मिक पुस्तक रामायण से लिया गया है। इस चित्र में चित्रकार के द्वारा रामायण में घटित होने वाली उस घटना को चित्रकार ने साकार रूप से चित्रित किया है, जिसके अंतर्गत श्री राम समुद्र को पार करने के लिए रास्ता मांगने की गुहार लगाते हैं, लेकिन समुद्र अपने अभिमान में चूर होकर श्री राम की पुकार को नकार देते हैं, जिससे श्री राम समुद्र को सुखाने की चेतावनी देते हुए धनुष पर बाण चढ़ाते हैं। राम को क्रोध में देखकर समुद्रदेव बाहर आते हैं और उनसे विनती करते हैं कि वे उन्हें क्षमा कर दें। हमें लगता है राजा रवि वर्मा इस पूरे दृश्य को साकार रूप देने में पूरी तरह से सक्षम रहे हैं। चित्र में श्री राम को सफेद धोती पहने तथा हाथ में धनुष बाण पकड़े चित्रित किया गया है तथा समुद्र देव को लहरों के बीच में अपनी दोनों पत्नी के साथ चित्रित किया गया है। चित्र को देखकर ऐसा आभास होता है कि यह घटना अभी कहीं पर घटित हुई है। तो दोस्तों आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पे। क्वेश्चन नंबर तीन है, माँ और बच्चा नामक चित्र में कला की शैलीगत विशेषताओं पर लेख लिखिए। तो यहाँ पर माँ और बच्चा चित्र की शैलीगत विशेषताएं बच्चों आपको बतानी है।
तो माँ और बच्चा चित्र के चित्रकार का नाम जामिनी रॉय, यामिनी रॉय, जैमिनी रॉय, सारी एक ही बात है। तो यामिनी रॉय की कला लोक कला और आधुनिक कला का सम्मिश्रण है। माँ और बच्चा चित्र में भी यह विशेषता देखने के लिए मिलती है। कौन सी विशेषता? मतलब चित्र के अंदर आधुनिकता का भी सम्मिश्रण हमें देखने मिलता है और पारंपरिकता का भी आ, कुछ पुट हमें इस चित्र में देखने मिलता है। इस तरह से यामिनी राय का माँ और बच्चा चित्र आधुनिक और परंपरा।
तो दोस्तों, इस वीडियो में आपने अपने सेकेंड टर्म के सभी चैप्टर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखा है, समझा है। आशा करती हूँ आपने सारी वीडियो को बहुत अच्छे से देख लिया होगा, समझ लिया होगा, सभी क्वेश्चंस आपको समझ आ गए होंगे। आपने क्वेश्चंस के आंसर किस पैटर्न में लिखने हैं वो भी इस वीडियो में बहुत अच्छे से देखा होगा। और मैं आशा करती हूँ कि वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा और आप बहुत अच्छे नंबर, पंद्रह में से पंद्रह नंबर आप अपने पेंटिंग के एग्ज़ाम में लेकर के आएंगे। और इसी के साथ ही बेटा, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना। आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेटा प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे कि इस तरह की बाकी वीडियोस का नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंच जाए। तो आपके एग्ज़ाम के लिए सभी बच्चों को ऑल द बेस्ट।